गुड इवनिंग फ्यूचर डॉक्टर, प्यारे प्यारे बच्चों, आपका newlight Neet पे बहुत बहुत स्वागत है यूट्यूब चैनल पे। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग है, टॉपिक भी इंटरेस्टिंग है, morphology in flowering plants. चलिए बच्चों, आपका कंप्लेंट लगाना ठीक ठीक, जरा बताइए बच्चों, आवाज वगैरह आ रही मेरी? <laughs> सर आपके लिए फोर व्हीलर भेजे हैं, जल्दी से आ जाइए। आ गए भाई, आ गए। तो चलिए बच्चों, देर ना करते हुए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपके सामने खूबसूरत सा कोट है neet 2022 के लिए, अगर मेहनत आदत बन जाए तो कामयाबी मुकद्दर बन जाती है। कहने का मतलब, अगर आपको neet 2022 में कामयाब होना है तो मेहनत को अपनी आदत बना लो। ये नहीं कि सर चार घंटा पढ़ लिया बस थक गए, सर नींद आ रही है, सर ये प्रॉब्लम, सर वो प्रॉब्लम, नहीं। मेहनत आपकी आदत होनी चाहिए और अगर आदत हो गई तो कामयाबी आपकी क्या बन जाएगी, मुकद्दर में आ जाएगा, नसीब में आ जाएगा, neet 2022 सिलेक्शन हो जाएगा। अच्छा एरोप्लेन भेजा, ठीक है भैया। तो बच्चों आज का टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है। उससे पहले हम आपको बता दें, हमारा जो ये आपका line by line NCERT series चल रहा है, इसमें ऑलरेडी हम लोगों ने क्या-क्या ख़त्म कर लिया। सबसे पहले हम लोगों ने ख़त्म किया बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर अच्छे से, फिर हम लोगों ने ख़त्म किया प्लांट किंगडम, फिर कंप्लीट किया हम लोगों ने उसके बाद आपका ANIMAL KINGDOM। आज आपका नेक्स्ट है morphology in flowering plants. तो चलो देखते हैं यूनिट टू, एक यूनिट भी लगभग लगभग खत्म हो गई आपकी, एक चैप्टर छोड़ के, structural organisation in plants and animals. तो सबसे पहले भाई साइंटिस्ट के बारे में आता है। अगर हम साइंटिस्ट के बारे में अभी ना ध्यान दें तो चल भी जाएगा, आप देख लेना। साइंटिस्ट हैं कैथरीन इशाऊ हैं, बॉर्न कहाँ पे हुई है ये मत देखिएगा, यहाँ से ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन करके देख लीजिए चाहिएगा तो। कपिल कहाँ चले जाते, इसका काम नहीं कर रहा हूँ टच।
ट्वेल्थ का कब शुरू होगा सर? यही है आप लोगों की भाई, अभी तीन चैप्टर खत्म नहीं हुआ, तुरंत ट्वेल्थ का कब शुरू होगा? जब अलेवंथ खत्म हो जाएगा तभी तो शुरू होगा ना भाई। लाइट नहीं कटी थी। चलिए, चैप्टर का नाम है morphology of flowering plants. जैसा कि हमने बोला एक एक लाइन पढ़ेंगे तो एक एक लाइन को रीड करते हुए चलेंगे और बच्चा जो भी इंपॉर्टेंट होगा उसको आपको बताते हुए चलेंगे। The wide range in the structure of the higher plants will never fail to fascinate. Fascinate मतलब होता है आकर्षित करना। Us, even though the angiosperm show such a large diversity in the external structure और morphology. तो कहने का मतलब यहाँ से एक पॉइंट निकल के आता है, जो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर है उसका मतलब होता है मार्फोस, लोगोस मतलब होता है स्टडी, यानी study of external structure is called morphology. They are all characterized by the presence of roots, stems, leaves, flowers and fruits. और भाई क्या क्या पाया जाएगा? रूट पाया जाएगा, स्टेम पाया जाएगा, लीफ पाया जाएगा, फ्लावर पाया जाएगा और फ्रूट पाया जाएगा। बात करें इन चैप्टर टू एंड थ्री यानी ANIMAL KINGDOM और प्लांट किंगडम में we talked about classification of plants based on the morphological and other characteristics. For any successful attempt at classification and at understanding any higher plants or for that matter any living organism. यानी चैप्टर नंबर टू बोले तो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, चैप्टर नंबर थ्री आपका प्लांट किंगडम, ठीक है ना। इसमें हम लोगों ने क्लासिफिकेशन की बात की थी, कैसे हम लोग क्लासीफाई किया था, जैसे कि आपको याद होगा आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, फिर था आपका नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, फिर आपका था फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन।
आर्टिफिशियल में आपने एक्सटर्नल लिया था, ग्रॉस सुपरफिशियल मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर लिया था। फिर उसके बाद बच्चा आपका आया था नेचुरल सिस्टम, इसमें आपने एक्सटर्नल भी लिया था और इंटरनल दोनों लिया था, लेकिन क्या नहीं लिया था, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप यानी इवोल्यूशन को कंसिडर नहीं किया था। फाइलोजेनेटिक में हमने उसको भी कंसिडर कर लिया था। तो अगर हम बात करें तो आपको पता होगा, एक वर्ड याद होगा आपको कि जैसा काम वैसा नाम वैसा बदलाव। We also need to know about the possible variation in different parts found as adaptation of the plants to their environment. अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग प्लांट क्या करता है, बदलाव करता है। एग्जाम्पल है एडाप्टेशन और to various habitat for protection, climbing, storage. जैसे प्रोटेक्शन के लिए थॉर्न है, मान लो किसी सपोर्ट पे चढ़ने के लिए उसमें टेंड्रिलर धागानुमा स्ट्रक्चर पाया जाएगा, टेंड्रिल पाया जाएगा। और अगर उसको फूड का स्टोरेज करना होगा तो कैसा हो जाएगा, स्वलन हो जाएगा। जैसे आप रेडिश खाते हो वो भी क्या है, स्टोरेज का फंक्शन है। स्टार्ट करते हैं बेटा हम लोग, पार्ट का नाम है तो सबसे पहले आएगा आपका the root. In majority of dicot plant, पहले अंडरलाइन करिए डाइकॉट का, क्यों डाइकॉट की बात किया गया, ध्यान से देखिएगा। The direct elongation of radicle, कहने का मतलब जो रेडिकल से रूट बनती है उसको हम लोग बोलते हैं टैप रूट सिस्टम, और क्या पाया जाता है, ज्यादातर डाइकॉट में पाया जाता है। ये पॉइंट अंडरलाइन होना चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा। तो in majority of the dicotyledonous plant the direct elongation of the radicle leads to the formation of primary root which grow inside the soil. Soil के अंदर ग्रो करेगा। It bears lateral roots of several orders, यानी कई ऑर्डर का मतलब समझो, आपका मान लो ये हमने बनाया प्राइमरी रूट, इससे मिला आपका लेटरल रूट, फिर इसमें देखो ऐसे ऐसे बढ़ता जाएगा, तो इसको बोलते हैं several orders that are referred to as the secondary, tertiary and so on. ये जो आपका पूरा system primary root, secondary root, tertiary root, ये सब मिला के जो सिस्टम बनाया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं टैप रूट सिस्टम। चलिए देखते हैं जरा। देखो ये आपका मान लो कोई सीड है, जब ये जर्मिनेट करने लगता है तो आपको पता होगा एक पॉइंट बनता है रेडिकल और एक बनता है प्लूम्यूल। प्लूम्यूल से देखो आगे चल के आपका सूट सिस्टम बनने लगेगा और रेडिकल से क्या बनने लगेगा बच्चा आपका रूट सिस्टम। ध्यान से देखिए जरा, तो देखो ये रेडिकल है, तो रेडिकल से जो रूट बनी है पहली बार जो बनी है, तो ये वाला जो है बड़ा सा, ये क्या कहलाया, प्राइमरी रूट।
और जरा ध्यान से देखो, इससे जो लैटरल, जैसे मेरा ये एक्सिस है, इससे हाथ निकले, ये कैसा लगा, साइड वाइज यानी लैटरल। ये जो लैटरल रूट है, इसमें अगर पहली बार निकला है तो क्या बोलोगे, सेकेंडरी। फिर इसकी ब्रांचिंग होगी तो उसको क्या बोलोगे, टर्चरी एंड सो ऑन। तो कहने का मतलब धीरे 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 पूरा एक सिस्टम बन जाएगा रूट का, इसको हम लोग बोलेंगे tap root system, tap root system. और ये पाया जाएगा आपका मेजॉरिटी ऑफ डाइकॉट, ज्यादातर डाइकॉट में आपका क्या पाया जाएगा, टैप रूट सिस्टम। डायरेक्टली कहां से होगा, रेडिकल से, यानी रेडिकल के इलोंगेशन से बनेगा। और एक पॉइंट और बनेगा, जो रेडिकल इलोंगेट होगी उसका नाम क्या होगा, वो होगा प्राइमरी रूट, और उसकी ब्रांचेस होंगी जो लेटरल होंगी, secondary, tertiary and so on. Clear हो गया? बोलिए। टिंकू ठाकरे ओनली आर्गन बच्चा। चलिए आगे की बात करते हैं। एज सीन इन मस्टर्ड, देखो मस्टर्ड का एक प्लांट का दिखाया गया है, यानी ब्रेसिका जो मस्टर्ड होता है उसको हम लोग रेफरेंस मानते हैं टू स्टडी morphology. जैसे रूट सिस्टम, रूट सिस्टम देखने के लिए हम लोगों ने किसको रेफरेंस माना, मस्टर्ड प्लांट को। अभी जब आगे चल के आप फैमिली वगैरह पढ़ोगे, फ्लोरल डायग्राम वगैरह, फ्लोरल फार्मूला वगैरह पढ़ोगे, वहां पे भी हम लोग रेफरेंस किसको मानते थे, मस्टर्ड का। देखिएगा वहां पे भी लिखा हुआ होगा। चलिए बढ़िया है। जो प्लांट में दो पार्ट होता है, एक एबव द ग्राउंड पार्ट होता है और एक बिलो द ग्राउंड यानी अंडरग्राउंड पार्ट होता है। ज्यादातर अंडरग्राउंड पार्ट में आपका क्या आएगा, root system, primary root, secondary root and tertiary root. क्या बनाएगा, रूट सिस्टम। चूंकि आपका ये क्या है, मस्टर्ड है डाइकॉट, तो कौन सा रूट सिस्टम हो गया आपका? टैप रूट सिस्टम। चलिए ठीक है। एबव द ग्राउंड पार्ट में देखिए जरा क्या है, एक स्टेम है, उसकी ब्रांचेस हैं, पत्तियाँ हैं और फ्लावर है और फ्रूट है। ये सब किसमें आएगा? शूट सिस्टम में, क्योंकि जैसे ही शूट वर्ड आता है तो हमारे अंदर ये आता है स्टेम है। नहीं भैया, शूट में आपका लीफ भी आएगा, स्टेम भी आएगा, फ्रूट भी आएगा, फ्लावर आएगा, सब कुछ आएगा एबव द ग्राउंड वाला। रूट सिस्टम को छोड़ के सब किसमें आ जाएँगे आपके? शूट सिस्टम में। अच्छा जरा देखो रूट सिस्टम और शूट सिस्टम में एक अंतर देखो, यहाँ पे हमने कहीं वर्ड नहीं लिखा है नोड या इंटर नोड, लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे जहाँ से ब्रांच निकले या कोई लीफ निकले उसको हम लोग बोलते हैं नोड, और दो नोड के बीच के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं? इंटर नोड। एक पॉइंट यहाँ से निकल के आता है, presence of node and inter node, ये होता है आपका शूट सिस्टम में, ना कि रूट सिस्टम में, यानी स्टेम में पाया जाएगा। तो टैप रूट सिस्टम ज्यादातर डाइकॉट में पाया जाता है, उसमें से एक डाइकॉट आपका क्या है? मस्टर्ड है। अब मोनोकाट की बात करते हैं भाई। इन मोनोकाटिलेडन्स प्लांट, मोनोकाट में क्या होता है, इसमें थोड़ा सा हट के होता है, देखो क्या होता है। The primary root is short lived and is replaced by a large number of roots. These roots originate from the base of the stem. ये वर्ड अंडरलाइन करिएगा, इंपॉर्टेंट हो गया, base of the stem and constitute the fibrous root system. समझो पूरी बात। डाइकॉट में जो प्राइमरी रूट थी उससे बना टर्चरी, सेकेंडरी, इसका मतलब टैप रूट सिस्टम बना। लेकिन कुछ मोनोकाट में आपका क्या हो जाएगा, जो प्राइमरी रूट थी वो शॉर्ट लिव थी, कुछ ही समय के लिए थी, फिर खत्म हो जाती है, और उसकी जगह base of the stem, stem के बेस से बहुत सारे छोटे-छोटे फाइबर निकलते हैं, इसलिए रूट का नाम होता है fibrous root system as seen in the wheat plant. जैसे का वीट प्लांट में दिखाया गया फिगर अभी देख लीजिएगा। तो वीट हो गया, राइस हो गया, इनमें कैसा मिलता है आपका फाइब्रस रूट सिस्टम। और इससे एक हट के बनता है in some plants like grass, monstera and the banyan tree, roots radicle से हट के निकलती है। Roots arise from part of the plant other than the radicle. इस वर्ड को अंडरलाइन करिए, रेडिकल को छोड़ के निकलती है, उसको हम लोग बोलते हैं एडवेंटिशियस रूट। और आपको पता होगा अगर रेडिकल को छोड़ के निकल रहा है तो कहाँ से निकलेगा? नोड से। कहाँ से? नोड से। अभी दिखाते हैं आपको कहाँ से निकलेगा भाई, नोड से।
ये देखो बेटा, difference between tap root and fibrous root. ये देखो, ये आपका कौन सा रूट हो गया भाई? प्राइमरी, जो रेडिकल से बना होगा। इसकी ब्रांचेस क्या हो गई आपकी? सेकेंडरी लैटरल ब्रांचेस, फिर उसकी ब्रांचेस। ये पूरा क्या बनाया आपका? टैप रूट सिस्टम। आपने देखा होगा, गाजर खाया है तो उसमें आपने देखा होगा। ये आपका मान लो वीट है, तो वीट के केस में क्या हुआ? वीट के केस में हुआ ये कि जो आपका मेन रूट था वो शॉर्ट लिव था, थोड़े समय बाद खत्म हो गई। और वर्ड क्या याद होना चाहिए? Base of the stem, base of the stem. Stem के बेस से बहुत सारे छोटे छोटे thread like fibre like structure निकलते हैं, जिसको हम लोग बोल देते हैं फाइब्रस रूट सिस्टम। और आपने कभी वीट या आप इस समय अगर देखो, जब बरसात होता है के समय में धान बोया जाता है तो पहले उसको खेत में एक छोटे से जगह पे लगाया जाता है और फिर किसान उसको निकालता है, उसको गांव वाले जरई बोलते हैं। उसमें भी देखना तो कैसा रूट सिस्टम होगा, फाइब्रस रूट सिस्टम होगा आपका। कोई बात नहीं अनुभव, तो मुझे लग रहा है आपका तीनों रूट सिस्टम क्लियर हो गया होगा। एक हो गया टैप रूट सिस्टम, एक हो गया फाइब्रस रूट सिस्टम और एक हो गया आपका एडवेंटिशियस रूट सिस्टम। एक बार दिमाग में फट से रखो, खत्म करो, आगे बढ़ो। <clears throat> रेडिकल से डायरेक्ट निकलता है, देखो देखो देखो, रेडिकल से डायरेक्ट निकलता है, जो निकला है वो प्राइमरी रूट है, उसके ब्रांचेस लेटरल होती हैं, फिर उसकी भी हो सकती हैं और ब्रांचेस निकले, lateral branches secondary, tertiary and so on हो सकती हैं। ये सब मिला के क्या बनाता है आपका टैप रूट सिस्टम। ज्यादातर डाइकॉट में क्या पाया जाता है? Tap root system. एक आपको दिखाया गया था मस्टर्ड। चलिए काम खत्म। इसके बाद कुछ मोनोकाट में, जैसे कि वीट हो गया, जैसे कि राइस हो गया, इनमें बच्चा क्या होता है कि जो प्राइमरी रूट बनी थी वो थी शॉर्ट लिव्ड, कुछ देर बाद वो खत्म हो जाती है और उसकी जगह छोटे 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 फाइबर्स निकलते हैं। कहां से निकलेंगे? बेस ऑफ द स्टेम से निकलेंगे। ये वर्ड अंडरलाइन करिएगा, 2020 में क्वेश्चन आया था। बेस ऑफ द स्टेम, जिसको हम लोग बोलते हैं फाइब्रस रूट सिस्टम। तो फाइब्रस रूट सिस्टम ज्यादातर मोनोकाट में मिला आपका। कहां मिला भाई? मोनोकाट में।
ये देखो जरा, और कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनमें देखो ये स्टेम भागता जा रहा है और उसमें देखो नोड पे क्या निकल रहे हैं, रूट निकल रहे हैं। नोड पे क्या निकल रहा है भाई, रूट निकल रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे कौन सा सिस्टम बनेगा, एडवेंटिशियस रूट। और बेटा ये जो डायग्राम हमने दिखाया है मॉन्स्टेरा, ये क्या है बच्चा आपका, मॉन्स्टेरा है। तुमसे चार्जर मांगा था। एडवेंटिशियस रूट सिस्टम मॉन्स्टेरा हो गया, ठीक है ना, पक्का। तो बच्चों आपको ये पॉइंट याद रहना चाहिए और नोट से निकलता है ये भी पॉइंट याद होना चाहिए। जरा ये देखो, जरा बताओ ये क्या है, इसको आप लोगों ने देखा होगा जरूर, कोई ऐसा नहीं बच्चा होगा जिसने ना देखा हो। जरा पहले बताइए है क्या है, क्या है भाई? तो बच्चों ये क्या है, दूब ग्रास है आपका। क्या है आपका, दूब ग्रास, जिसको हम लोग साइनोडॉन भी बोलते हैं। अब जरा देखो ये जब ऐसे ऐसे बढ़ रहा है ना, यहाँ पे देखो ऐसे ऐसे, तो यहाँ पे नोड पे ये क्या बनाता है, रूट बनाता है। तो इसको कभी आप पकड़ के उखाड़ने की कोशिश करो तो थोड़ी दूर जाने के बाद टूट जाता है, क्योंकि इसके हर नोड पे क्या पाया जाता है, रूट पाया जाता है। तो कैसा रूट हो गया आपका, एडवेंटिशियस रूट। कैसा रूट हो गया भाई, एडवेंटिशियस रूट। तो खत्म हो गया आपका तीनों रूट, याद होना चाहिए। एडवेंटिशियस में ग्रास, मॉन्स्टेरा, बनियान। इसके बाद बच्चा आपका टैप रूट में ज्यादातर डाइकॉट और फाइब्रस रूट में ज्यादातर मोनोकॉट। या ऐसा पूछा जाएगा उस रूट सिस्टम का नाम बताओ जिसमें प्राइमरी रूट शॉर्ट लिव थी, थोड़ी समय बाद उसी की जगह बेस ऑफ स्टेम से फाइबर नुमा छोटे छोटे थ्रेड नाइक स्ट्रक्चर आए, उसको हम लोग बोलते हैं fibrous root system. Clear to all? यहां तक कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़े। ये दूब ग्रास आप लोगों ने देखा होगा, दूब ग्रास या साइनोडॉन भी बोलते हैं इसको।
क्या हो गया, क्लास नहीं दिख रही? ठीक है, चलो थैंक यू बच्चों। अब जरा आगे देखते हैं। The main function <clears throat> the main function of the root system are absorption of water and minerals from the soil. आपको पता है रूट का मेन फंक्शन याद होना चाहिए। एक तो सपोर्ट देगा, नो डाउट सपोर्ट देगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेन फंक्शन क्या है ये आपको याद होना चाहिए। क्या करेगा? वाटर और मिनरल का एब्जॉर्प्शन। बहुत ही अच्छी लाइन है, मेन वर्ड को इंफेसाइज कर रहा है, ध्यान से देखना। कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि मेन फंक्शन क्या है, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर मिनरल्स दिया हो, साथ ही साथ सपोर्ट दिया हो, प्रोडक्शन दिया हो, तो उसमें से आपको किसको प्रेफर करना होगा? वाटर एब्जॉर्प्शन एंड मिनरल्स का एब्जॉर्प्शन। अब इसके बाद दूसरा, providing a proper anchorage to the plant parts, storing reserve food material and synthesis of plant growth regulators. ये बड़ा अच्छा लाइन मिला आपको, synthesis of plant growth regulator. जब आप पढ़ोगे chapter plant growth and development, वहां पे आप पढ़ोगे पीजीआर, ऑक्सिन हो गया, साइटोकाइनिन हो गया, तो यहाँ पे ऑक्सिन चाहो तो लिख सकते हो, ठीक है ना। तो मेन फंक्शन आपका absorption of water and minerals है, इसके साथ ही साथ सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, एंकरेज देगा, स्टोरेज ऑफ फूड मटेरियल है एंड पीजीआर की सिंथेसिस करता है। ये देखो पहला वाला आपका टैप रूट सिस्टम है, ये दूसरा आपका फाइब्रस रूट सिस्टम है, और ये तीसरा आपका देखो नोड से रूट निकल रहा है तो कैसा हो जाएगा, एडवेंटिशियस। तो याद कर लेना, वैसे भी प्लांट जहां पे भी नोड से आपका क्या निकले रूट, वो हमेशा कैसा होगा, एडवेंटिशियस। काम खत्म आपका। नोड से जो निकलेगा बच्चा वो कैसा होगा आपका, एडवेंटिशियस रूट होगा, राइट। चलिए, region of the root, the root is covered at the apex by a thimble like structure called the root cap. Pointed होगा तो देखो एपेक्स पे, अच्छा ये एपेक्स क्यों बोल दिया, तुम्हें नहीं लग रहा है जैसे लग रहा है नीचे जा रहे हो इसको एपेक्स बोल रहा है। एपेक्स मतलब होता है शीर्ष, क्या होता है भाई, शीर्ष। तो ऐसा क्या हो गया <clears throat> कि इसने रूट कैप को बोल दिया एपेक्स।
तो इसको समझने के लिए आपको एक समान समझना होगा कि ये जहाँ से समझ लो ये कहाँ, ये मान लो सॉइल लेवल है, ये कौन सा लेवल है, सॉइल लेवल। देखो जरा ध्यान से, कौन सा लेवल है बच्चा आपका, सॉइल का लेवल है। इसको हम लोग ओरिजिन मान लेंगे, क्या मान लेंगे, ओरिजिन, यानी जीरो मान लेंगे। और जहाँ पे कोई भी स्ट्रक्चर ओरिजिन होता है वो उसका क्या कहलाएगा, बेस, यानी वहीं से वो स्ट्रक्चर स्टार्ट हो रहा है। तो ये वाला पार्ट क्या कहलाएगा, शीर्ष यानी एपेक्स, ठीक है ना। लैंग्वेज पढ़ते हैं फिर आपको और दिखाते हैं। The root is covered at the apex by a thimble like structure called the root cap. It protects the tender apex of the root as it makes its way through the soil. जब रूट आगे बढ़ेगी सॉइल के थ्रू तो ये रूट कैप क्या करता है भाई आपको, ये जो रूट एपेक्स होता है उसको क्या करता है, आपको प्रोटेक्ट करता है। देखो कैसे, a few millimeters above the root cap it is the region of meristematic activity, यानी root apex, root apical meristem, याद होगा आपको, root apex, root apical meristem, उसको प्रोटेक्शन कौन देता है आपका, रूट कैप। क्योंकि आपको सॉइल के जरिए जब जाएगा तो क्या होगा, फ्रिक्शन, और फ्रिक्शन से हो सकता है कि रूट एपेक्स क्या हो जाए, डैमेज हो जाए। अगर रूट एपेक्स डैमेज हो जाएगा तो आपका मेरिस्टेमेटिक टिश्यू डैमेज हो जाएगा और रूट आगे ग्रोथ नहीं कर पाएगी। The cells of this region are very small, thin walled. याद रखना बच्चा, जहाँ कहीं भी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का सेल होगा वो हमेशा थिन वॉल्ड होगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है, ये जनरल पॉइंट है, याद कर लीजिएगा। और जब कोई चीज डिवाइड करने वाली होती है उसका साइटोप्लाज्म क्या होता है, डेंस होता है, ये भी बात आपको पता है, ठीक है। तो सेल स्मॉल है, थिन वॉल्ड है ना, विद डेंस साइटोप्लाज्म है। दे डिवाइड रिपीटेडली, कई बार डिवाइड करेंगे। अब इसके बाद देखो, the cell proximal to the region undergo rapid elongation. कितना खतरनाक लैंग्वेज लिखा है, समझो। ये देखो एपेक्स हो गया, ये ऊपर आपका जीरो था, इसमें देखते हैं। <clears throat> बहुत अच्छा पॉइंट है ये। इसको हम लोगों ने बेटा क्या मान लिया, जीरो, यहां से माना है जीरो, ये आपका एपेक्स हो गया। जैसे मेरा हाथ है, ये जहां से जुड़ा है इसको हम जीरो मानेंगे, इसको बेस मानेंगे, और ये इसका क्या पुनैया है, एपेक्स है, समझो मेरी बात। तो जैसे जैसे यहां से जाओगे तो दूर जाते जा रहे हो, यानी डिस्टल है, और जैसे जैसे इधर आओगे तो क्या आ रहे हो, पास आ रहे हो, यानी प्रॉक्सिमल है। फिर से बोलो, इसको मैंने जहां मेरा हाथ लगा हुआ है इसको मैंने क्या माना, जीरो, या क्या मान लेंगे, बेस। अरे भैया यहीं से जुड़ा है ना, आधार यही है। अब जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे क्या बोलो रहे हो, बॉडी से दूर, यानी इस बेस से दूर जा रहे हो, तो क्या बोलोगे, डिस्टल। और जैसे जैसे इधर की तरफ आ रहे हो तो क्या बोलोगे, प्रॉक्सिमल। प्रॉक्सिमल मतलब समीप जा रहे हो, डिस्टल मतलब दूर जा रहे हो। तो जरा एक बात बताओ, ये जो मेरिस्टेमेटिक से जा रहे हो इधर, किधर जा रहे हो, बेस की तरफ, तो क्या वर्ड यूज करोगे, प्रॉक्सिमल। क्या वर्ड यूज करोगे, प्रॉक्सिमल। तो मेरिस्टेमेटिक के प्रॉक्सिमल है इलोंगेशन, इलोंगेशन के प्रॉक्सिमल है मेरिस्टेमेटिक। फिर देखो इधर मेरिस्टेमेटिक के डिस्टल है इलोंगेशन, इलोंगेशन के डिस्टल है मेरिस्टेमेटिक। जरा बताओ ये बात क्लियर हुई, जरा बताओ, क्योंकि एक कई जगह आएगा आपका प्रॉक्सिमल और डिस्टल वर्ड। <clears throat> समझ गए होगे हो कि इसको हम लोगों ने जहां से भी जुड़ा था उसको जीरो बेस मानेंगे, आप भी समझ गए हो क्योंकि यहीं से आपका सॉइल का लेवल था, ठीक है ना भाई, उसको बेस मान लिया, ये हो गया एपेक्स आपका। तो बेस से एपेक्स की तरफ जा रहे हो यानी दूर जा रहे हो, और एपेक्स से बेस की तरफ जा रहे हो यानी पास जा रहे हो। चलो फिर से एक्सप्लेन कर देते हैं भाई, देखो फिर से देखो, अपने हाथ से समझा करो हमेशा। मेरा हाथ का ये ज्वाइंट है जो, इसको हमने जीरो मान लिया, या क्या मान लिया, बेस। अब जरा देखो ये जो अंगुलियां हैं, डिजिट है, फैलेंजेस हैं आपके, वो क्या दूर है, खुद ही दिख रहा दूर है, ऐसे हम लोग कहते हैं ना दूर बहुत है, ऐसा दिखाते भी हैं। तो जैसे जैसे हम इधर जाएंगे, इधर ज्वाइंट से इधर जाएंगे, क्या जा रहे हैं आपका, डिस्टल, दूर जा रहे हैं तुमको। अच्छा हिंदी में बोलते हैं, चलो जैसे जैसे मैं इधर जा रहा हूं, ह्यूमरस, फिर रेडियस अल्ना, फिर कार्पल्स, मेटाकार्पल्स, फैलेंजेस, यानी दूर जा रहे हैं। और जैसे जैसे इधर आ रहे हैं तो पास आ रहे हैं। पास आना मतलब प्रॉक्सिमल, दूर जाना मतलब डिस्टल। अब इधर देखो, ए है आपका एपेक्स, ए है आपका जीरो यानी बेस, चलो जैसे जैसे आप बेस की तरफ जाओगे, यानी पास आ रहे हैं, तो मैंने बोला मेरिस्टेमेटिक है तो इसके प्रॉक्सिमल क्या होगा, इलोंगेशन, पास बोलोगे ना, और इलोंगेशन के प्रॉक्सिमल क्या होगा, मेरिस्टेमेटिक। तो इधर जाओगे तो कौन सा वर्ड यूज करोगे, प्रॉक्सिमल, और इधर से इधर आओगे तो कौन सा वर्ड यूज करोगे, डिस्टल। अब बोलो क्लियर। एंकरेज मीन्स जकड़ना, पकड़ना, ऐसा समझो। और सुनो, अब हिंदी में समझाते हैं। पास से प्रॉक्सिमल, पास से पास, डिस्टल में दा, दूर में भी दा, ठीक है ना, दा से डिस्टल, दा से दूर, पास से प्रॉक्सिमल, पास से पास। चलो भाई खत्म। मेरिस्टेमेटिक सेल कैसी होंगी बेटा, स्मॉल साइज होंगी, थिन वॉल्ड होंगी और डेंस साइटोप्लाज्म होगा, रिपीटेडली डिवाइड करेंगी, धीरे धीरे सेल इसकी क्या होगी, बड़ी होने लगेगी, इलोंगेट होने लगेगी। तो कौन सा रीजन आएगा, रीजन ऑफ इलोंगेशन। और उसके बाद क्या हो जाएंगी, अपने वर्क कार्य के अकॉर्डिंग, फंक्शन के अकॉर्डिंग क्या हो जाएंगी, मैच्योर हो जाएंगी, तो आ जाएगा आपका रीजन ऑफ मैच्योरेशन। आपको पता है अभी सेल यहाँ पे कैसे थे, एक जैसे थे, मेरिस्टेमेटिक था, इलोंगेट हुई लेकिन मैच्योर नहीं हुई है। और यहाँ पे जब मैच्योर हो गई होंगी तो क्या बन गया होगा, xylem vessels, xylem fibre, xylem tracheid, phloem में सीव ट्यूब, फ्लोएम फाइबर, सब कुछ बन गया होगा। तो आप खुद दिमाग लगा के बताओ, वाटर का एब्जॉर्प्शन करते हैं रूट हेयर, ये जो रूट हेयर है वाटर का एब्जॉर्प्शन करते हैं, तो रूट हेयर किस जोन में होना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है मैचुरेशन जोन में होना चाहिए, क्योंकि वेसल कहाँ पे बना है अच्छे से आपका मैचुरेशन जोन में। तो जहां पे उसका ट्यूब होगा कंडक्ट करने के लिए वहीं पे आपका रूट हेयर पाया जाएगा। इस वजह से मैचुरेशन रीजन को हम लोग क्या बोल सकते हैं, जोन ऑफ रूट हेयर या रूट हेयर जोन भी बोल सकते हैं, रूट हेयर जोन। कुछ ऐसा इस डायग्राम में आपको दिखने को मिल भी रहा होगा कि देखो यहाँ पे जब रीजन ऑफ मैचुरेशन आया तो देखो पूरा अच्छे से सब कुछ बन गया आपका, वेसल वगैरह सब कुछ बन गया है। तो आराम से रूट हेयर से क्या हो जाएगा, पानी का कंडक्शन हो जाएगा। और मेरिस्टेमेटिक रीजन को आपका एक थिम्बल लाइक कैप नुमा स्ट्रक्चर क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, जिसका नाम होता है रूट कैप। क्लियर, क्लियर भाई?
हाँ भाई, रूट हेयर यूनिसेलुलर होती है यहाँ की। चलो अगर याद है तो लिख लो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। तो मुझे लग रहा है आपको इतने पॉइंट तो आ ही गए होंगे। जहां पे मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी हो, जोन ऑफ मेरिस्टेमेटिक रीजन, फिर सेल क्या होने लगेंगे, बड़ी होने लगेंगे, इलोंगेट होने लगेंगी, जोन ऑफ इलोंगेशन, फिर क्या हो जाएंगे, मैच्योर, जोन ऑफ मैच्योरेशन। इसको भी याद करने की जरूरत नहीं, आपको याद होना चाहिए। और प्रॉक्सिमल डिस्टल आपको आज हमने समझा दिया। तो इसीलिए देखो लिखा है, देखो पॉइंट देखो कितना अच्छा लिखा है पॉइंट। देखो the cells, the cells proximal to this region, मतलब कौन सा, मेरिस्टेमेटिक रीजन का, undergo rapid elongation and enlargement. Elongation होगा और उसमें बढ़ा बढ़ेगा, and are responsible for the growth of root in length. जब सेल इनलार्ज होगी, इलोंगेट होगी, इनलार्ज होगी, तो क्या होगा, आराम से रूट की क्या होगी, लेंथ भी बढ़ेगी। This region is called the region of elongation. The cells of the elongation zone gradually differentiated and mature, hence this zone proximal to the region of elongation, देखो लाइन कितनी अच्छी लिखी है, is called the region of maturation. तो मैंने आपको बताया है जैसे जैसे ऊपर जाओगे क्या वर्ड यूज करोगे, प्रॉक्सिमल, और जैसे जैसे नीचे आओगे क्या वर्ड यूज करोगे, डिस्टल। क्यों यूज करोगे ये भी हमने आपको बता दिया। From this region some of the epidermal cells form very fine and delicate thread like structure called root hair. Unicellular होगा बच्चा, और जब अभी इसके बाद आपका एनाटॉमी चैप्टर होगा उसमें अच्छे से आएगा। These root hairs absorb water and minerals from the soil. Question आया था कि रूट हेयर जोन कहाँ होगा, तो जोन ऑफ मैचुरेशन में होगा। अब जैसे कई बच्चे बोल रहे हैं सर रूट हेयर कहाँ एब्सेंट होता, रूट कैप कहाँ एब्सेंट होती है, तो एक बात बताइए रूट कैप का काम क्या था, प्रोडक्शन करना किसका, मेरिस्टेमेटिक रीजन का। अब आपको पता है जब रूट पेनिट्रेट करती है सॉइल में तो फ्रिक्शन के कारण उसकी जो रूट टिप है या रूट एपिकल मेरिस्टेम है वो डिस्ट्रॉय ना हो जाए, खराब ना हो जाए, नष्ट ना हो जाए, इस वजह से उसमें क्या लग गया था, कैप।
लेकिन बताओ अब ऐसे प्लांट जो पानी में पाए जाएँगे, अब उसके रूट को क्या होगा, कोई भी फ्रिक्शन उतना नहीं मिलेगा, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट कैप एब्सेंट होगा और उसकी जगह पे पाए जाते हैं रूट पॉकेट्स। तो ये पॉइंट आप याद कर सकते हो कि root caps are absent in aquatic plant और उसकी जगह क्या पाए जाते हैं, रूट पॉकेट्स। ऐसा कर लो, पॉकेट में पानी भरना है इसलिए रूट पॉकेट पाया जाएगा। मॉडिफिकेशन ऑफ रूट, आप जो ये रूट पढ़े हो ये कभी-कभी काम के अकॉर्डिंग मॉडिफाइड हो जाती है। तो roots in some plants change their shape and structure and become modified to perform functions other than absorption and conduction of water and minerals. Main function तो यही था इसका, लेकिन अब उसके अलावा और भी फंक्शन करने लगते हैं। They are modified for support, यानी किसका फंक्शन करने लगेंगे, सपोर्ट का, स्टोरेज का फंक्शन करने लगेंगे और रेस्पिरेशन करने लगेंगे। यानी हमें यहाँ पे कितने मॉडिफिकेशन पढ़ने हैं, तीन। एक तो सपोर्ट, एक आपका स्टोरेज ऑफ फूड और एक आपका रेस्पिरेशन। तो ये जो ऑब्वियस सी बात है, जो मॉडिफिकेशन होंगे, टैप रूट भी मॉडिफाई हो सकती है और आपका एडवेंटिशियस रूट भी मॉडिफाई हो सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Tap roots of carrot, turnip and adventitious root of sweet potato get swollen and store food. तो पहले आपको याद होना चाहिए स्टोरेज का एग्जाम्पल, वो भी कौन टैप में है कौन एडवेंटिशियस में है। तो टैप रूट में आपका आएगा बच्चा कैरेट एंड टर्निप, रेडिश भी आएगा, मूली भी आएगी। और एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन होता है स्वीट पोटैटो, शकरकंदी जो आपने खाया था वो। एक इसके मॉडिफिकेशन होते हैं आपके एडवेंटिशियस के और एक इसके होते हैं टैप रूट के। Can you give some more such examples? Yes, अभी आगे हम लोग देंगे। Have you ever wondered what those hanging structure that support a banyan tree are? ये कुछ नहीं है, ये एडवेंटिशियस रूट है जिसका नाम होता है पिलर लाइक, जिसका नाम होता है prop root. It means that prop root किसका मॉडिफिकेशन होता है आपका एडवेंटिशियस का, क्योंकि आपको पता है ब्रांचेस ऐसे जाता रहेगा, उसके नोड से हैंगिंग रूट बनती रहेगी, धीरे धीरे बड़ी होगी, सॉइल से जुड़ जाएगी और एक पिलर जैसा क्या देगा, सपोर्ट देगा किसको, पौधे को। सिमिलरली ठीक उसी प्रकार the stem of maize and sugar cane, अभी दिखाते हैं अच्छे से आपको, don't worry. Sugar cane have supporting roots coming out at the, बाहर निकलते हैं कहाँ से, इस लाइन को अंडरलाइन करो भाई, lower node of the stem. हमेशा कोई भी चीज निकलेगा नोड से ही निकलेगा, तो कभी-कभी इसमें भुलाने के लिए हम लोग वर्ड यूज कर लेते हैं लोअर इंटर नोड। क्या यूज कर लेते हैं, लोअर इंटर नोड, जो कि गलत है, नोड से ही निकलेगा lower.
These are called stilt root. तो आपको डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, which of the following are the example of stilt root, या प्रॉप रूट का एग्जाम्पल पूछा जाता है, या ये पूछ लेता है कौन सा रूट ऐसा जो पिलर लाइक हो जाता है, सपोर्ट इन फंक्शन होता है, या ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा रूट है जो स्टेम के लोअर नोड से निकलता है, या कभी-कभी स्टेटमेंट में दे देता है कि उस रूट का ट्रू और फॉल्स बोल के कि लोअर नोड की जगह क्या दे देगा, लोअर इंटरनोड, जो गलत हो जाएगा। In some plants such as Rhizophora growing in swampy, मतलब दलदली एरिया में, मेनी रूट्स, अब भाई दलदली एरिया में है तो साँसें नहीं ले पाएगा रूट, सड़ जाएँगी, इस वजह से क्या होगा, रूट बाहर आ जाएगी। तो many roots come out of the ground and grow vertically upward, अरे वर्टिकल मतलब ऊपर की तरफ ऐसे जाएगा। Such roots called pneumatophores, root का नाम क्या होगा भाई, निमेटोफोर्स, और हेल्प करेगा ऑक्सीजन फॉर रेस्पिरेशन, यानी रेस्पिरेटरी रूट का नाम हो गया है। और उसमें छोटे छोटे पोर्स पाए जाते हैं जिसका नाम होता है निमेथोड्स। चलिए अब इसके बाद हम आपको बताना चाहेंगे, ध्यान से सुन लीजिए। हमने बोला कि जो रूट आपने पढ़ लिया तीनों, उसके अलावा बच्चा आपका कुछ मॉडिफिकेशन भी होता है। मॉडिफिकेशन आपका टैप रूट का भी हो सकता है, एडवेंटिशियस रूट का भी हो सकता है। अब हम लोग एक एक करके जरा डायग्राम यहाँ पे जो आपका बना हुआ है इसी में लिख ले तो ज्यादा खूबसूरत रहेगा, बना हुआ है तो क्या दिक्कत है, और याद भी हो जाएगा। ये जो शुरू वाला आपका बना है एस्परेगस, देखो दिया है, एनसीईआरटी कितनी चालाक निकली, यहाँ पे एस्परेगस दे दिया लेकिन लिखने में नहीं दिया। तो ये आपका जो ए वाला स्ट्रक्चर इतना है, ए आपका किसका है, स्टोरेज ऑफ फूड का है। और यहाँ पे जरा देखना, ये जो एस्परेगस में लिख लेना, बंडल में पाया जाएगा, अभी आपको दिखाएँगे, फैसिकुलेटेड रूट होगा। और किसका मॉडिफिकेशन होता है, एडवेंटिशियस। और ये जो स्वीट पोटैटो है, ये दोनों मॉडिफिकेशन है एडवेंटिशियस रूट के, यानी ये दोनों मॉडिफिकेशन है आपके एडवेंटिशियस रूट के। एक है फैसिकुलेटेड और एक होता है थोड़ा सोलन हो जाता है। पोटैटो कैसा होता है, ट्यूबरस, तो ट्यूबरस है, सोलन हो गया, ठीक है ना। इसके बाद जो टर्निप कैरेट, और यहीं पे लिख लो रेडिश, मूली, ये स्टोरेज के हैं लेकिन किसके हैं आपके, टैप रूट के मॉडिफिकेशन। इतना याद हो जाए बहुत है।
चलो बोलते हैं, एक आया आपका टैप रूट मॉडिफिकेशन और एक आया adventitious root modification. Tap root modification में आपका टर्निप, कैरेट एंड रेडिश, पहले नाम भी दिया जाता था, टर्निप, टर्निप है नैपी फॉर्म, ये है कॉनिकल, रेडिश है फ्यूजी फॉर्म। मुझे नहीं लगता अब इंपॉर्टेंट इतना रह गया है तो उसकी बात ना करें तो अच्छी बात है। तो टर्निप, कैरेट, रेडिश ये आपके किस कैटेगरी में आएंगे? स्टोरेज के तो हैं, लेकिन कैसा है, टैप रूट मॉडिफाई हुई है, आपको देख के भी लग रहा है कुछ ऐसा, राइट। और जो आपका स्वीट पोटैटो है और आपका एस्पेरेगस है, ये मॉडिफिकेशन है एडवेंटिशियस रूट के। आपकी एनसीईआरटी में डायग्राम बना है तो जानना जरूरी था। इसके बाद देखिए भाई, ये देखो आपका मान लो राइजोफोरा है, दलदली एरिया, स्वम्पी एरिया में पाया जा रहा है, तो देखो कुछ रूट वर्टिकली अपवर्ड ग्रो कर रही हैं, इसको बोलते हैं न्यूमेटोफोर्स। क्या बोलते हैं भाई? न्यूमेटोफोर्स। और इसमें छोटे छोटे पोर्स पाए जाते हैं जिसको बोलते हैं न्यूमेथोड्स। जो पोर पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? न्यूमेथोड्स। और हेल्प करता है रेस्पिरेशन। अब आपको दिखा दें जिससे आपके मन में कुछ जो भी बचा खुचा पॉइंट हो वो भी आज खत्म कर दें हम। ये देखो बनियान ट्री आप लोगों ने देखा होगा, बनियान ट्री आपने देखा है, ठीक है ना, चलो बढ़िया है। तो ये जो बनियान ट्री देखो, ये आपका स्टेम का एक ब्रांच गया हुआ है, स्टेम का एक ब्रांच गया हुआ है, उससे देखो ये पिलर लाइक हैंगिंग रूट बनी हुई है। ये जो पिलर लाइक हैंगिंग हुई है ये कुछ नहीं आपका क्या है, प्रॉप रूट है। और आपको पता है बनियान ट्री का मेन स्टेम ऐसा होता है और उसकी जो कैनोपी होती है काफी लंबी छम्मी होती है। मान लो गई है 300 मीटर, 200 मीटर, 600 मीटर तक गई है, तो इतना लंबा जो शाखा गया है तो मेन ट्री उसको सपोर्ट नहीं दे पाएगा। जैसे मेरा हाथ ही अगर मान लो 100 मीटर लंबा होता तो क्या मेरी बॉडी उसको सपोर्ट कर पाती? नहीं, जगह जगह पे तुम्हें क्या लगाने पड़ते, पिलर लगाने पड़ते, तब मेरे हाथ को क्या रख पाते, सपोर्ट कर पाते, राइट। तो उसी प्रकार का काम करता है ये आपका प्रॉप रूट पिलर लाइक। फिर आप में से कई लोगों ने जो देखा होगा स्टिल्ट रूट, तो देखो लोअर नोड, ये जो गोला गोला बना है क्या आपका नोड है, तो लोअर नोड से निकलता है, ऑब्लिकली डाउनवर्ड जाता है, तिरछा जाता है। क्यों? क्योंकि सपोर्ट देना है, क्योंकि गन्ने क्या स्टेम है काफी लंबे लंबे डंडे के नुमा है, अगर किसी डंडा डंडा को अगर आपको जमीन पर रख के सपोर्ट देना होगा तो रस्सी से बांधोगे तो तिरछा खींच के बांधोगे। जैसे खंबे को बांधा जाता है, बिजली वाले खंबे को, तो देखो उससे एक आ, लोहे की रस्सी लगाई जाती है, और जो रस्सी लगाई जाती है वो क्या होता है, तिरछा खींच के बांधते हैं, ना कि ऐसे खींच के बांध देते हैं, ठीक है ना, सपोर्ट। तो lower node and obliquely downward, और एक नोड से नहीं कई नोड से लोअर निकलते हैं, ठीक है ना। तो ये रहा बेटा आपका क्या, स्टिल्ट रूट। और ऐसा ही कुछ आप लोगों ने किसमें देखा, मेज में। तो ये आपका गन्ना है, गन्ना खाते होगे सब लोग, खाए भी होगे। और एक होता है मेज, तो ये आपका शुगर केन हो गया और एक हो गया मेज। मेज मक्के के दाने को बोलते हैं, मकई का प्लांट, भुट्टा। ये देखो आपका रेडिश है, ये देखो रेडिश कैसा दिख रहा है आपका, तो रेडिश आपका दिखता बच्चा कैसा, देखो अगर ना ध्यान से देखना रेडिश, तो इसमें क्या बोलते हैं, स्पिंडल शेप है, क्योंकि बीच में मोटा होता है और किनारे पे पतला होता जाता है। और ऐसा स्ट्रक्चर जो बीच में स्वलन हो और tapered at the both end, यानी पॉइंटेड हो दोनों एंड पे, दोनों सिराओं पे, तो इसको हम लोग बोलते हैं स्पिंडल शेप। क्या बोलते हैं, स्पिंडल शेप्ड, या क्या बोलते हैं इसको, फ्यूजीफॉर्म। स्पिंडल शेप्ड या फ्यूजीफॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट देखो जरा, ये है आपका टर्निप। तो टर्निप में आप में से कई बच्चों ने खाया भी होगा, गांव वाले सलगम बोलते हैं इसको। तो इसका देखो रूट कैसा है, पहले लट्टू नुमा है, फिर देखो फट्टे से इतना पतला से भागने लगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं नेपी फॉर्म। ये याद नहीं करना है, बस कभी-कभी कई बच्चों के मन में ये पॉइंट आ जाता है इसलिए हम बोल दे रहे हैं, लेकिन आपको बस याद करना है टैप रूट का मॉडिफिकेशन है, टर्निप है, सलगम है, खाते हैं। और ये देखो आपका गाजर है, कैरेट, ठीक है। तो रूट देखो कैसी कोनिकल है, यहाँ पे है धीरे धीरे टैपरिंग होती चली जा रही है, यानी कोन नुमा बन रही, कोनिकल है, ठीक है। और ये देखो ये है आपका एस्पेरेगस।
बच्चों कई लोगों को इसकी हिंदी पता होती है, शतावरी बोलते हैं इसको, मेडिसिनल भी है। देखो इसकी जो रूट है क्लस्टर झुंड में पाया जा रहा है, और झुंड को हम लोग फैजिकल यानी बंडल बोलते हैं, तो रूट का नाम क्या हो गया आपका, फैसिकुलेटेड। और है मॉडिफिकेशन किसका, एडवेंटिशियस रूट का। तो थोड़ा बहुत तो आपको याद करना भी पड़ेगा, आपको बता भी चुके हैं, एक बार एक दो बार देखोगे आपको याद हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। शतावरी बोलते हैं बच्चा इसको, आप लोगों ने कभी कभी सब्जी की दुकान पे देखा होगा, ऐसा कुछ बंडल बना के सब्जी का दुकान वाला बेचता है। दिस इज नथिंग, ये क्या है आपका एस्पेरेगस है, जो उसका यंग स्टेम होता है वो काफ़ी खाने लायक होता है, तो उसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं खाने में। ये है आपका शतावरी एस्पेरेगस। सब्जी की दुकान पे अभी भी जाओगे, अगर अच्छी सब्जी की दुकान है तो वहाँ पे मिल जाएगा, ऐसा बंडल बना बना कर रखा होता है। बताओ कितने लोगों ने खाया है? अब यूज पूरा पूछ डालो हम ही से, एस्पेरेगस का यूज क्या है? अरे टिंडा नहीं कहते हैं यार, टिंडा नहीं है, टिंडा ये नहीं है, कुछ भी बोल देते हो टिंडा। अभी हमको बेवकूफ़ बनाने लगे, हम तुमको नाम बता रहे हैं, हम ही कह रहे हो कि टिंडा है, टिंडा है। अरे हिंदी में तो बताया शतावरी बोलते हैं, सतावर। अब खरीदे हो कभी तब तो जानो तुम लोग, छोड़ो। ए आओ, ए आपका जरा पहचानो इसको, कौन है ये, कौन है भाई पहचानो इसको, इसको तो खाए भी हो जानते भी होगे नाम। अरे मोहम्मद आदिल सहजन, कुछ भी बोल देते हो। हाँ ये क्या आपका स्वीट पोटैटो, आइपोमिया बटाटा भी बोलते हैं इसको।
शकरकंदी भाई, जो आपकी शकरकंदी होती है, ये तो आप लोग देख लोगे भाई, शकरकंदी अभी आ भी रहा है ना, इसी समय खाया जाता है, मिलने लगा होगा, हो सकता आने लगा होगा। तो शकरकंदी हम लोग खाते हैं। हाँ, गांव वाले गंजी भी बोलते हैं, शकरकंदी भी बोलते हैं, ठीक है भैया। पूरब साइड में गंजी बोलते हैं, शकरकंदी है, आपोमिया बटाटा है, एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन है। चलो बढ़िया, गुड। ये बेटा इसको सतावर बोलते हैं, सतावरी, सतावर, एस्परेगस है ये आपका, है तो एस्परेगस लेकिन बोलते हैं सतावरी। पौधा ऐसा देखने को होता है। रूट कैसी है, एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन फैजिकुलेटेड। एक कोनिकल रूट है आपका, टैप रूट का मॉडिफिकेशन है, स्टोरेज का है, कैरेट है। इन नेपी फार्म है, टैप रूट का मॉडिफिकेशन है आपका, टर्निप सलगम है। ये आपकी मूली है और एक इसका मॉडिफिकेशन है टैप रूट का, और कैसा दिख रही है, फ्यूजिफॉर्म, दोनों किनारे पे टैपेड है, बीच में मोटी है। ये गन्ने का आपका स्टिल्ट रूट है। तो मेज एंड शुगर केन में कैसी पाई जाती है, stilt, stilt root, lower node से निकलती है, ऑब्लिकली डाउनवर्ड जाती है। बैठ के याद करते रहते हो, सारी चीज देखे हो आप लोग। और ये पिलर लाइक आपका क्या है, ये बच्चा है आपका प्रॉप रूट, बनियान में पाया जाता है। तो होप आई थिंक क्लियर हो गया होगा। हाँ तो अरे बता तो दिया सतावरी यार मुन्ना। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो भाई देख लो एक बार, रिकॉल करो माइंड में, root, root clear to all, root clear to all. चलो तुम लोगों को बोल भी देते हैं एक बार रूट, तो आपको पता होगा भाई रूट रेडिकल से डायरेक्ट निकलती है ज्यादातर डाइकॉट में, और जो रूट रेडिकल से डायरेक्ट निकलती है उसको बोलते हैं प्राइमरी रूट। उसकी लेटरल ब्रांचेस होती हैं सेकेंडरी, उसकी भी ब्रांचेस होती है टर्चरी। ये सब मिल के बनाते हैं टैप रूट सिस्टम। ज्यादातर यानी मेजॉरिटी ऑफ डाइकॉट में पाया जाता है टैप रूट सिस्टम। और बच्चा ये जो टैप रूट सिस्टम है इसमें मस्टर्ड में पाया जाएगा, आपका डायग्राम में दिखाया गया था। अगर रेडिकल से ना निकले, रेडिकल को छोड़ के अदर देन रेडिकल हो, दैट इज आपका एडवेंटिशियस रूट होता है। ग्रास मॉन्स्टेरा बनियान में पाया जाता है, नोड से निकलता है। इसके बाद वह रूट जिसमें जो प्राइमरी रूट बनी थी रेडिकल से वो शॉर्ट लिव्ड थी, थोड़ी देर बाद खत्म हो गई। अब उसकी जगह आपका निकला छोटे छोटे फाइबर, वो भी बेस ऑफ स्टेम से, स्टेम के बेस से निकलते हैं। इसको बोलते हैं फाइब्रस रूट सिस्टम। वीट में पाया जाता है, राइस में पाया जाता है। जिन बच्चों ने राइस और वीट की खेतों में कभी गए होंगे उनको मिला होगा, देखे होंगे।
फिर हमने कहा कि जो रीजन ऑफ रूट देखो, तो हमने जब रीजन ऑफ रूट देखा तो एक एपेक्स दिखा, एपेक्स में हमारा दिखा रूट कैप। रूट कैप का काम क्या था? प्रोडक्शन देना आपका रूट एपिकल मेरिस्टम का। तो यानी रूट कैप के बाद थोड़े दूर पे आपको दिखेगा मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी वाला जोन। उसकी सेल स्मॉल होती हैं, थिन वॉल्ड होती हैं और डेंस साइटोप्लाज्म पाया जाता है। रिपीटेडली क्या करती हैं, सेल डिवाइड करती रहती है और ढेर सारे सेल बनाती रहती है। इसके मेरिस्टेमेटिक जोन के प्रॉक्सिमल आपका पाया जाता है जोन ऑफ इलोंगेशन। यहाँ पे सेल इनलार्ज होती है, इलोंगेट होती है, इसकी वजह से रूट की क्या बनाती है, लेंथ भी बढ़ाती है। इलोंगेशन के प्रॉक्सिमल आपका होता है जोन ऑफ मैचुरेशन। सेल अपने अकॉर्डिंग, फंक्शन के अकॉर्डिंग मैच्योर हो जाती है और मैचुरेशन जोन में ही आपका क्या पाया जाएगा, रूट हेयर्स, क्योंकि आपको पता है कि जहां पे जाइलम या वैस्कुलर बंडल्स वेल डेवलप्ड हो जाएंगे वहीं पे ही रूट हेयर पाया जाना चाहिए। प्रॉक्सिमल और डिस्टल का कॉन्सेप्ट आपको हमने क्लियर कर दिया था। मॉडिफिकेशन ऑफ रूट, मैंने कहा रूट मॉडिफाई हो सकती है क्योंकि मेन फंक्शन था absorption of water and minerals, लेकिन इसके अलावा कुछ और भी फंक्शन कर सकती है, जैसे कुछ में सपोर्ट का, कुछ में स्टोरेज ऑफ फूड का और कुछ में आपका रेस्पिरेशन न्यूमेटोफोर वाला। चलिए देखते हैं एक एक करके। स्टोरेज में मैंने बोला टैप रूट का मॉडिफिकेशन अलग कर लो, एडवेंटिशियस का अलग कर लो। टैप रूट में आपका आ जाएगा कैरेट, टर्निप और रेडिश। ये टैप रूट का मॉडिफिकेशन होता है for the storage of food. Asparagus और आपका स्वीट पोटैटो, ये आपका एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन है for the storage of food. जब हमने एस्पेरेगस को देखा तो उसमें जो रूट थी वो कैसी थी, बंडल में थी, इसलिए हम लोग बोले हैं फैजिकुलेटेड रूट। क्या बोला बच्चा, फैजिकुलेटेड रूट। इसके बाद हमने जो स्वीट पोटैटो का देखा वो स्वेलन था, ट्यूबरस था। चलिए बढ़िया। कुछ स्वैम्पी एरिया में, दलदली एरिया में रूट को रेस्पिरेशन या रेस्पायर सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, तो कुछ रूट बाहर की तरफ वर्टिकल निकल आती हैं और ऊपर की तरफ ग्रो करने लगती हैं, यानी वर्टिकली अपवर्ड हो जाती हैं। इस रूट का नाम होता है न्यूमेटोफोर्स। इसमें छोटे-छोटे छेद पाए जाते हैं, छिद्र पाए जाते हैं, जिसका नाम होता है न्यूमेथोड्स, जो हेल्प करता है रेस्पिरेशन में। इस प्रकार हम इसको बोल सकते हैं रेस्पिरेटरी रूट्स न्यूमेटोफोर्स को। एग्जाम्पल है इसका राइजोफोरा। बनियान ट्री में देखो पिलर लाइक रूट निकलती है, नोड से निकलती है, एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन है, सपोर्ट का फंक्शन होता है बनियान में प्रॉप रूट। और मेज और शुगर केन के लोअर नोड से ऑब्लिकली डाउनवर्ड रूट जाती हैं, ये भी सपोर्ट का फंक्शन करती हैं, स्टिल्ट रूट नाम है, एडवेंटिशियस रूट का मॉडिफिकेशन है।
आवाज नहीं आ रही क्या भाई? आवाज रुक रुक के आ रही बोल रहे सब। शुभ नवमी स्वीटी। ठीक है, क्लियर है, thank you. Yes Shivam, stilt root is a modification of adventitious root. अब स्टेम की बात करते हैं भाई, चलो। What are the features that distinguish a stem from a root? क्या फीचर होगा जो एक स्टेम को रूट से अलग करता है? तो ये पॉइंट हो जाएगा आपका presence of node and internode. बाकी सारे फीचर भी हैं नो डाउट, जैसे कि स्टेम क्या होगी, अपवर्ड जाती है, पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक होती है, रूट क्या जाती है, डाउनवर्ड जाती है, पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक होती है, लेकिन ये सब कहीं ना कहीं एक्सेप्शन मिल जाते हैं। जैसे आपका न्यूमेटोफोर ही देख लो, कैसा हो गया, पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक हो गया, अपवर्ड जाने लगी, तो एक्सेप्शन कहीं ना कहीं मिल जाएगा, लेकिन इसका एक्सेप्शन आपको कहीं नहीं मिलेगा, presence of node and internode. Root में पाया जाएगा, सॉरी स्टेम में पाया जाएगा, रूट में नहीं पाया जाएगा। The stem is the ascending part of the axis bearing branches, leaf, flowers and fruits. Ascending मतलब upward. It develops from the plumule. तो शूट सिस्टम कहाँ से बनता था आपका, प्लूम्यूल से, रेडिकल से बनता था रूट सिस्टम, पूरा पूरा पौधा बन गया, इसीलिए तो बोलते थे रेडिकल प्लूम्यूल, ये क्या होते हैं, embryo of the embryo of a germinating seed. The stem bears nodes and internode, underline करो, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The region of the stem where leaves are born are called nodes. तो आपको बता चुके हैं, चाहे नोड निकले, चाहे फ्लावर निकले, चाहे कुछ निकले, चाहे कैलिक्स का सेपल निकले, चाहे पेटल निकले, चाहे कोरोला का एंड्रोशियम, कुछ भी निकले, कहाँ से निकलेगा, नोड से। While internodes are the portion between the two nodes. Internode दो नोड के बीच के डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं internode. The stem bears buds, stem में बड भी पाया जाएगा, विच मे बी टर्मिनल और एक्सिलरी। बड में बड़ा कंफ्यूजन होता है बच्चों को, तो ऐसा कोई बच्चा नहीं है जिसने बड ना देखा हो, सभी ने देखा है। तो बड क्या होता है, अनडेवलप्ड या एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है, स्टेम है, जिससे आगे चल के आपका क्या बन सकता है, कोई लीफ बन सकती है, कोई ब्रांच बन सकती है या फ्लावर बन सकता है।
ये देखो ऐसा स्ट्रक्चर आप लोगों ने पौधों पे बहुत बार देखा होगा। ये कुछ नहीं, आपका एक बड है बच्चा, क्या आपका बड है। लेकिन जरा इसकी पोजीशन देख के बताओ ये कौन सी बड होगी, आपका एक्सिलरी बड होगी या टर्मिनल बड होगी? मोनिका यादव पढ़ के इंप्रूवमेंट करोगे बच्चा, कोई बात नहीं आसमा, पढ़ाई करके इंप्रूवमेंट कर सकते हो आप लोग। चलो भाई, जितने बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, और अभी तक अगर लाइक नहीं किया तो भाई लाइक कर दो, कहना पड़ता है तुम लोगों से। तो देखो ये क्या है, एक मेन एक्सिस के लैटरल लगा है, साइड वाइज लगा है, तो इसका नाम हम लोग एक तो रख सकते हैं लैटरल बड, या क्या बोल सकते हैं एक्सिलरी बड। अगर यहाँ से कोई लीफ निकलता हुआ होता तो कैसा हो जाता, लीफ के एक्सिस पे, यानी एक्सिलरी बड। अब जरा देखो जो लैटरल बड है या एक्सिलरी बड है, इससे ब्रांच जो निकलेगी कहाँ जाएगी, लैटरल जाएगी। कहाँ जाएगी भाई, लैटरल जाएगी। तो यानी ये प्लांट का लैटरल पार्ट बढ़ाएगा। देखो पौधा है ना, तो एक होगा एपिकल पार्ट, ऐसे भागेगा तो क्या होगा एपिकल पार्ट, और ऐसे जाएगा तो क्या होगा आपका लैटरल पार्ट। अगर मान लो ये पौधे का टिप होता और यहाँ कोई बड पाया जाता वो क्या हो जाता आपका टर्मिनल बड, और टर्मिनल बड क्या कराएगा, कौन सी ग्रोथ कराएगी, एपिकल ग्रोथ कराएगा। कोई बात नहीं भाई, अरे टर्मिनल कहाँ कहोगे, देखो ये पौधा आगे बढ़ गया है, इसको कहाँ टर्मिनल बोल दोगे। टर्मिनल जब तक आप, आपका टिप ना आ जाए तब तक टर्मिनल कैसे बोल दोगे। Stem is generally, stem is generally green when young and later often become woody and dark brown. ये किसको नहीं पता, सबको पता है। जब नया नया पौधा होता है स्टेम कैसा होता है, ग्रीन होता है, डेलिकेट होता है, तोड़ो तो टूट जाएगा पट्ट से। और जब आपका स्टेम क्या हो जाए, बाद में मैच्योर हो जाएगा तो लकड़ी वाला हो जाएगा, वुडी हो जाएगा, डार्क ब्राउन हो जाएगा। जरा अपने हाथ से तोड़ के दिखाओ, नहीं तोड़ पाओगे। The main function of the stem is spreading out the branches bearing leaves, flowers and fruit. तो मेन फंक्शन क्या हुआ, अपने आप को बढ़ाते जाना, ब्रांचेस निकालते जाना, उसमें पत्तियाँ, फ्रूट, फ्लावर लगाते जाना। It conducts water, minerals and photosynthesis. Some stem perform the function of storage, food, support, protection and of vegetative propagation. ये इंपॉर्टेंट लाइन हुआ आपका।
यानी स्टेम आपका स्टोरेज का भी फंक्शन कर सकता है, स्टेम आपका सपोर्ट का भी कर सकता है, स्टेम आपका फंक्शन कर सकता है प्रोटेक्शन का भी। जैसे रूट कर रहा था वैसे ये भी करेगा, यानी मॉडिफिकेशन हो सकते हैं। और स्टेम तोड़ के लाओ लगा दो तो क्या कर जाता है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में भी हेल्प करता है। मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम आपको याद होना चाहिए। The stem may not always be typically like what they are expected to be, जैसा हम सोचते हैं वैसा नहीं होता है। They are modified to perform different function, अलग अलग फंक्शन करने के लिए मॉडिफाइड हो जाते हैं। जैसे कि एक मॉडिफिकेशन है underground stems of potato, ginger, turmeric, जामुन कंद, colocasia are the modified to store food in them. यानी ये क्या हो गए, मॉडिफाइड हो गए जिसमें फूड का स्टोरेज हो जाता है। और साथ ही साथ इसको एक नाम और दिया जाता है, they also act as organs of perennation to tide over conditions unfavourable for growth. समझो इसकी बात, अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन है, जमीन के अंदर मॉडिफिकेशन होगा। जैसे ये देखो, पहले पहले यहां से देखो, ये देखो आपका बेटा कोलोकेसिया है, ध्यान से देखो, ये आपका कोलोकेसिया है, सॉरी कोलोकेसिया नहीं, आपका जामिन कंद है। क्या है, जामिन कंद है, जिसको हम लोग कभी-कभी गांव में सूरन भी बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हो आप बताना। ये देखो कितना बड़ा हो गया है, स्टोरेज ऑफ फूड कर रहा है। चलो इतना तो समझ में आ गया आपको। ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन कैसे हुआ जरा देखो, पहले पौधा देखते हैं। तो ये देखो आपका जामिन कंद का पौधा है, ऐसे उगा हुआ होगा, बरसात के समय आपको दिख रहा है, लेकिन जब सूखा पड़ने लगता है ये पौधा बाहर से एकदम गायब हो जाएगा, दिखेगा नहीं आपको। बरसात में तो खूब अच्छे से दिखता है, मान लो जैसे एक छोड़ा हुआ जगह है तो यहाँ बरसात के सीजन में देखो दिख रहा है, लेकिन जैसे ही बरसात का सीजन खत्म होगा तो ये धीरे धीरे सूखने लगेगा पौधा, पौधा सूख के खत्म हो गया। बाहर से आपको अब बंजर जमीन नुमा दिखेगा, खाली जमीन दिखेगा। आपको लगा कि आपका जामिन कंद का लाइफ स्टाइल खत्म, मतलब लाइफ स्पैन खत्म हो गया। अब जब दोबारा बरसात आएगा फिर देखो पौधा उगाएगा, तो कहां से निकला था, यहां से। तो ये जो आपका किसकी तरह फंक्शन किया, ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन, यानी अनफेवरेबल कंडीशन को क्रॉस करने में भी हेल्प करता है। बहुत सारे गांव के बच्चों को जिनको पता होगा, अरबी देख लो, घुइयां जिसको बोलते हैं, उसका भी पौधा बरसात के समय उसकी पत्तियां काट काट के खाते पीते हो, घुइयां को उखाड़ भी देते हो या छोड़ भी देते हो, फिर अगले साल जब बरसात होगी फिर उसके पत्ते निकल आते हैं।
ते रहा पहला आपका जामिन कंद, स्टोरेज होगा, स्टेम का मॉडिफिकेशन है, याद होना चाहिए। जरा बताओ ये क्या है? अरे जो भी बोलते हैं यार, क्या करना है। ये आपका अरबी है या घुइयां है, आप कभी जाओ तो मिल भी जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया आपका, लेकिन बेटा ये देखो अरबी के पत्ते आपने देखे होंगे ऐसे, ठीक है ना, इसी के नीचे वो अरबी बना हुआ होगा। ये क्या है जरा बताओ, देखिए कितना आपको पता है इसके बारे में, बता दो जान जाए। ये क्या है जरा बताइए, अगर ये आप बता दोगे तो हम समझ जाएंगे आपकी नॉलेज अच्छी है। हाँ हल्दी, टर्मरिक है, हल्दी है भाई। तो आपको भी हल्दी का, ये आपने तो कच्ची हल्दी है, इसको सुखाया जाता तो आपको वो हल्दी दिखती है। तो कहने का मतलब आपका जामिन कंद हो गया, आपका टर्मरिक हो गया, ये सब आपके किसमें होते हैं, ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन में यूज करते हैं। और किसके मॉडिफिकेशन है, अंडरग्राउंड स्टेम के मॉडिफिकेशन होते हैं। स्टेम टेंड्रिल, स्टेम धागे में बदल जाए, which develop from axillary bud, अभी दिखाया था। आर सिलेंडर पतले होंगे एंड स्पायरली कॉइल्ड, ऐसे स्पायरली कॉइल्ड होंगे, and help in plants to climb such in gourds. Gourds family Cucurbitaceae को बोलते हैं। आपने देखा होगा कि जो कद्दू हो गया, आपके करेली हो गया, वाटरमेलन हो गया, ठीक है, पंपकिन हो गया, इन सबको अगर सपोर्ट दे दो तो फटाक से चढ़ के छत पे चढ़ जाता है। तो कैसे चढ़ गया भाई, क्लाइंब कैसे कर गया? इसका मतलब हाथ, जैसे हमको भी कहीं चढ़ना होता तो हम पकड़ते हैं ना, ऐसे ये भी उस सपोर्ट को पकड़ने के लिए क्या चलेगा, धागा लगाएगा और उस पर लपेट लेगा, ऐसे ऐसे चलता चला जाएगा। तो ये कहने का मतलब कैसा हो गया भाई, क्लाइंबर हैं और किसके जरिए है, टेंड्रिल के जरिए। और ये धागा किसका मॉडिफिकेशन होता है, स्टेम मॉडिफाइड इनटू धागा, that is stem tendril. Gourd family यानी कुकरबिटेसी फैमिली की बात कर रहे हैं, cucumber, pumpkin, watermelon and grape vines यानी अंगूर। तो ये देखो ये है आपका टेंड्रिल, और ये देखो अंगूर में भी देखो धागे निकले हुए हैं, स्टेम टेंड्रिल। ये है भैया आपका टेंड्रिल।
और ये स्टेम टेंड्रिल है आपका कुकरबिटेसी का। ककम्बर, वाटरमेलन, बिटर गॉर्ड सब किसमें आएंगे आपका? गॉर्ड फैमिली में आएंगे। पंपकिन ये सब किसमें आएंगे आपका? गॉर्ड फैमिली में। और जरा ये देखो ग्रेप वाइन, अंगूर खाने का मन करने लगा भाई, इसमें भी देखो धागे नुमा स्ट्रक्चर निकलता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्टेम टेंड्रिल का मॉडिफिकेशन है। <coughs> चलो याद रहेगा, मुझे तो लगता है इतना आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक क्लाइंब, ये चढ़ने का, सपोर्ट पे चढ़ने का हेल्प करते हैं। Axillary bud of stems may also get modified into woody, straight and pointed thorn. लंबे लंबे कांटे, उसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई? थॉर्न। और thorns are found in many plants such as citrus and bougainvillea. Citrus और बॉगेनविलिया में सिट्रस तो समझ में आ जाता है, नींबू वगैरह का पेड़ आपने देखा है तो वहां पे थॉर्न आपको समझ में आ गया। सिट्रस मतलब खट्टे फ्रूट, नींबू हो गया, मौसमी हो गया, संतरा हो गया, पेड़ देखा है सभी लोगों ने देखा है, सभी लोगों को पता है। लेकिन बॉगनवेलिया वर्ड आता है ना तो आप जैसे इग्नोरेंट हो जाते हो, लेकिन मैं कह रहा हूं सारे बच्चों ने बॉगनवेलिया देखा है, कोई ऐसा बच्चा ही नहीं जिसने ना देखा हो। ऐसे पौधे आप लोगों ने देखा होगा, गेट पे लगा होता है या घरों में जरूर सजावटी के रूप में लगा होता है बॉगनवेलिया। तो जब इस पौधे को देखोगे सजावटी तो है, लेकिन अंदर जब जाके देखोगे तो आपको वहां पे कांटे दिखेंगे, स्टेम थॉर्न है। जरा बताओ कितने लोगों ने बॉगनवेलिया नहीं देखा है? गुड नाइट अनुभव। तुम लोग बैठ गए यूपी यही सब करो। हाँ अरे कोलोकेसिया वही आपका घुइया अरबी। हाँ यस राइट, ग्रेप वाइन को वाइटिस बोलते हैं, ठीक है। वंदना गौतम, गॉड मतलब बेटा कुकरबिटेसी फैमिली, यानी जो वाटरमेलन हो गया, तरबूज हो गया, खीरा हो गया, ककड़ी हो गया, कद्दू हो गया, लौकी हो गया, ये सब जहां पे पाए जाएंगे इसमें स्टेम धागे में बदल जाता है, टेंड्रिल में बदल जाता है। अगर सिंपल देहाती भाषा में बात करें, जिनको आप लोग अपने छतों पर चढ़ा देते थे, हाँ जैसे कद्दू वगैरह चढ़ा देते हैं ना, देखा होगा, लग रहा है याद नहीं आ रहा आपको। ये है आपका बोगनवेलिया। चलो काम खत्म। They protect plants from browsing animals. जो एनिमल चरने जाते हैं उनको क्या करेगा, जाएँगे उसको चरने तो आपको लगेगा उनको चोट लग जाएगी, जाएँगे नहीं उसके पास। Some plants of arid region, arid region मतलब सूखे जगह का, ड्राई कंडीशन वाला, modified their stem into flattened opuntia और फ्लैशी सिलेंड्रिकल यूफॉर्बिया स्ट्रक्चर। कहने का मतलब फ्लैशी, फ्लैटेंड और सिलेंड्रिकल ये तो पढ़ लेंगे, उससे पहले समझो एरिड रीजन में मॉडिफिकेशन ऐसा क्यों हुआ। एरिड रीजन मतलब ड्राई कंडीशन, कैसा कंडीशन है भाई, ड्राई कंडीशन है। और अगर कंडीशन इज ड्राई यानी सूखा है तो ट्रांसपायरेशन यानी वाटर लॉस लेस होना चाहिए, और लेस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, लीफ को रिड्यूस कर देते हैं कांटों में, यानी leaf is modified into spines. अब लीफ अगर गया तो फोटोसिंथेसिस कौन करेगा यार, ये भी तो दिक्कत आ गई। तो स्टेम कैसा हो जाएगा, फ्लैशी हो जाएगा और फ्लैटेंड हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा, फोटोसिंथेटिक हो जाएगा, ठीक है ना। और इसको हम लोग टेक्निकली एक नाम देते हैं फिल्लोक्लैड। तो फिल्लोक्लैड में याद होना चाहिए आपको कि इन फिल्लोक्लैड लीफ किसमें बदल जाती है, स्पाइंस में, और स्टेम मॉडिफाइड हो जाता है ग्रीन फोटोसिंथेटिक में। अगर चपटे चपटे हैं तो नाम होगा ओपुंसिया, और अगर सिलेंड्रिकल होगा तो नाम होगा यूफॉर्बिया। याद होना चाहिए भाई आपको, देखा सभी लोगों ने है। ये देखो आपका ये क्या है भाई, व्हाट इज दिस, ये क्या है आपका, जरा देखो, देखो कांटे हैं, और देखो तुमको लगता है कि ये भी लीफ है, ये लीफ नहीं है, ये स्टेम कैसा हो गया है, फ्लैशी, फ्लैटेंड और आपका ग्रीन और फोटोसिंथेटिक। तो ये जो आपका ये वाला पॉइंट है, ये आपका क्या हो गया, फ्लैटेंड, फ्लैशी, ग्रीन, फोटोसिंथेटिक आपका स्टेम हो गया है। और ये जो आपके सफेद सफेद दिख रहे हैं ये सब क्या है, कांटे हैं, जो मॉडिफिकेशन ऑफ लीफ है। किस कंडीशन में पाया जाएगा, सूखे वाले जगह पाया जाएगा, ड्राई कंडीशन में, एरिड जोन में। और ये है आपका ओपुंसिया। फिर देखो जरा इसको देखो, ये भी तो कांटा वाला पौधा ऐसे गमले में लगाते रहते हो सब, मुझे लग रहा है कि हर चौथे पांचवें घर में अगर गमला लगाने वाले शौकीन लोग होंगे तो पक्का मिल जाएगा ये आपका। ये है आपका यूफॉर्बिया। लीफ बदल गई स्पाइन में, stem becomes fleshy and cylindrical. Phylloclade के दोनों एग्जाम्पल हैं आपके।
हाँ भाई सही बता रहे हो। तो बेटा ये रहा आपका मॉडिफिकेशंस स्टेम के, एक बार रिकॉल करा देते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। तो स्टेम के अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन में आपका जैसे कि जामुन कंद हो गया, आपका जैसे कि कोलोकेसिया हो गया, कोलोकेसिया घुइया या अरबी को भी बोलते हैं, जिंजर हो गया, टर्मरिक हो गया, इसके नाम भी हैं जैसे राइजोम है, कॉर्म है, बल्ब है, ये आपको कल हम आपको बताएँगे। हालाँकि एनसीईआरटी में यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, आपका दिया है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म में। चलिए ठीक है। इसके बाद एरियल में आपको देखना होगा कि भाई जैसे कि टेंड्रिल में बदल गया है stem, stem tendril, gourd family जैसे वाटरमेलन, पंपकिन, मस्क मेलन, तरबूज, खरबूज, खीरा, ककड़ी, लौकी, हिंदी में बोल लो जितना, ये सब गॉड फैमिली आती है, कुकरबिटेसी की फैमिली आती है। फिर इसके बाद ग्रेप वाइन, अंगूर में भी स्टेम टेंड्रिल होता है। फिर बच्चा आपको एक पॉइंट और याद आ रहा कि आपका जो कुछ स्टेम मॉडिफाइड हो जाते हैं पॉइंटेड स्ट्रक्चर में, स्ट्रेट पॉइंटेड जो चुभने वाली होती है, थॉर्न बोलते हैं, प्रोडक्शन ऑफ ब्राउजिंग एनिमल होता है। और एग्जाम्पल था सिट्रस एंड बॉगनवेलिया, बॉगनवेलिया आपको दिखा दिया, काफी इंपॉर्टेंट रहा है। अच्छा देखो बायो कितनी आपकी कनेक्टेड होती है, ये आप यहाँ से समझ सकते थे कि बायो देखो कितनी लिंक्ड होती है एक दूसरे से, कि आप यहाँ पढ़ रहे हो तो ऐसा नहीं कि आगे काम नहीं आएगा, देखो पक्का आएगा। आपने अभी देखा स्टेम टेंड्रिल जैसे कि कुकरबिट्स, जैसे कि कुकरबिट्स, आपने देखा स्टेम थॉर्न जैसे कि बॉगनवेलिया एंड सिट्रस। और जब आप ट्वेल्थ पढ़ते हो तो एक नाम रखते हो homologous organ, and this is the example of homologous organ. दोनों स्टेम के मॉडिफिकेशन है, ओरिजिन क्या है इसकी सेम है लेकिन फंक्शन अलग है। ये क्लाइंबिंग में हेल्प करता है, प्रोटेक्शन में हेल्प करता है। Function different, origin same, homologous organ.
ठीक है ना। तो बच्चों ऐसी चीजें आपकी रिलेटेबल होती हैं, तो इसीलिए आपका हर चैप्टर अच्छे से तैयार होना चाहिए, जिससे कि आपकी क्या हो जाएगी, तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। और बहुत आसान है चैप्टर, बहुत मुश्किल नहीं है, देख के आपको लगा भी हाँ, हम अगर आपने आसपास की चीज़ों से रिलेट कर लेते हैं तो याद होना भी आसान हो जाता है। क्योंकि आज तक हम लोगों ने अरबी देखा था, लेकिन ये नहीं जानते थे एक कोलोकेसिया ही अरबी है। हम लोगों ने सूरन या जो आपके ओला या जो भी बोला, ओल बोला जाता होगा, जो भी आपके यहाँ बोला जाता होगा, कंद भी बोलते हैं कई लोग, जामिन कंद हो गया, जमीन में रहने वाला कंद, लेकिन देख के नहीं लगता था, लेकिन जैसे देखा समझ में आ गया हाँ हम इसी की बात कर रहे थे। ये भी समझ में आ गया होगा ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन क्यों कहते हैं, क्योंकि आपको भी पता है बरसात के समय में देखेगा जब सूखा पड़ जाता है तो गर्मियों वगैरह में गायब हो जाता पौधा, लेकिन जैसे बरसात होता है कोई बोने वगैरह नहीं जाता है, अपने आप पौधा फिर से निकल आता है। तो बच्चों कल हम लोग पढ़ेंगे स्टेम के और भी मॉडिफिकेशन, लीफ इन्फ्लोरेसेंस कल हम लोग खत्म कर लेंगे। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आपका फ्लावर एस्टिवेशन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, एस्टिवेशन, और उसके बाद आपका प्लेसेंटेशन, फिर एक दिन फैमिली, तीन चार लेक्चर में इसको खत्म करके हम लोग PYQ देख लेंगे। Thank you so much. कल मिलते हैं। कल भैया, कल आप दशहरा है तो मत सोचना क्लास नहीं है, कल भी क्लास है। होप करता हूँ कि आप लोग आओगे, आपकी मर्जी, आना होगा तो आइएगा, दशहरा घूमना होगा तो घूमिएगा। Happy Dussehra to all of you. फिलहाल कल मिलेंगे हम आठ बजे, कल क्लास है आपकी। Thank you so much. पहले बताओ आओगे कि नहीं सभी? क्या पता चला हम इंतजार करते रहें, आप आए ही ना, क्यों? चलो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, कल क्लास है आठ बजे, भूलिएगा मत। Thank you so much, bye bye, take care, good night.